आज दर पे चल के आया है मौका मौका कौन है भे? दिल का अर्मा दिल में ही फूटा ओर अब अब आएगा तेरा मौका तेरा मौका दिका भी नहीं रेग माने सिकंदर का सिकंदर बोला है सूर मा है अगर तो दुनिया पे चाफ के दिखा सारी दुनिया से जाए हम तो यारा टकला इतना रखते हैं हम फून-पून میں धिगरा मौका मौका अब दूप अनों को चीरती है इनकी नौका जमी में ढूबो देते हैं हम सब की नौका मौका मौका मोका इन आफताबों कभी है मोका सुभाव सुभाना ढल जाए मोका चिराग है ये जल जाएंगे ठूकेगे तो फुटी जाएंगे शिकारी है ये खा जाएंगे ये खुटी ही शिकारी जाएंगे क्या था बे? कितने भी हुचे शॉट पड़ जाएंगे पर कोई भी कैश ड्रॉप नहीं होता यार ये कैश ड्रॉप थोड़ी ना है? पागल हो गया कि तुम लोग? अरे ये तो सरासर मारने वाला का चूती आपा है यार? कहीं भी उल्टा सीधा मार रहा है? भाई हाथ में देना चाहिए ना? ये कहां बीच में मारे जा रहा है? कन्व्यूज कर दिया बिचारे लॉंडो को और भाई मलेक तो फिर भी ठीक है कोई इस अजमल से पूछो के भाई जब कैश नहीं लेना था तो इतना खतरना गवाला पोस क्यूँ बनाया? और ऐसा ही कुछ पाकिस्तान टीन का टीन हूँ आनंद कामरा नकमल भी कर चुका है वाह शाबाश लॉंडे हाथ में चड़ी पहन के बॉलर का मुझरा देख रहा है और वो तो अच्छा है कि ये बंदा विकेट कीपर है अगर बॉलर होता तो इसकी हर बॉल नो बॉल होती पैर भले इसका हमेशा अंदर रहता पर बॉल पेकने से पहले ही इसके दाथ क्रीस से बाहर निकल जाते और भाई बैट्समेन भी इस बंदे से बहुत जादा परेशान रहते हैं कई बार उनको बोलना पड़ता है के भाई थोड़ा पीछे रहा के विकेट कीपिंग कर ले कैचिंग के साथ साथ इन्होंने अपनी फिल्डिंग में भी काफी इंप्रूव्मेंट किया है कई नए नए तरीके निकाले हैं फिल्डिंग करने के स्पेशल सिंक्रोनाइस फिल्डिंग पॉर दोस स्पेशल नवाबी मोमेंट्स उन फिल्ड वैसे ये पहली बार था कि किसी न चूम चूम अफरीदी के पीछे कोई हरकत की हो वरना ऐसी हरकत करने में चूम चूम अफरीदी ही आगे रहता है आए मीन पीछे रहता है आप फरीदी तुमने हमें कई करें चूड़ा आप फरीदी जी में तुमने कभी माफ भिल् comigo करूंगी तुमने कभी माफ ने करूंगी आप धी I hate you और तो और इन्होंने फीजियो भी ऐसा हायर कर रखाया है जो सेंट परसेंट इनके इंटलेक्चुल लेवल को मैच कर सके एक बड़ी बॉल जाकर दो छोटी बॉलों से टकराती है और यूनिस खान को बहुत ही जादा दर्द का एहसास कराती है समझदार फीजियो तुरंट बॉलों की गंबीरता को समझता है मामले की गंबीरता को समझता है और दोड़ता हुआ आता है भाई अगर ऐसे डॉक्टर होने लग गए तो असम से पूरी की पूरी टीम नपुनसक हो जाएगी मैं तो समझ नहीं पा रहा हूँ कि इस डॉक्टर के मन में ये खयाल आया कैसे मतलब सोचा गया इसने कि मैं जाके स्प्रे छिड़कूंगा और लड़के का रोम रोम जज़बा का हड़ा हो जाएगा भाई थोड़ी शरम कर ले गलत दवा के छिड़काओं से कभी कभी पूरी की पूरी फसल तबा हो जाती है और भाई इंडियन टीम बेवज़ा स्ट्रेडिजी बनाने में इतना टाइम वेस्ट करती है इनको वेवकूफ बनाने में कोई जादा बड़ा काम तो है नहीं बस थोड़ी सी एक्टिंग भी कर लो तो भी काम चल जाता है पाकिस्तान टीम की डिसिप्लिन के बारे में तो सबको पता ही है बड़े ही डिसिप्लिन बन दे हैं बिचारे, बहुत सीधे हैं पर इनका discipline सिर्फ एक ही जगे जाके बिगड़ता है और एक ही चीज को लेके इनकी टीम में हमेशा लड़ाई होती है और वो चीज है press conference क्योंकि वहाँ English बोलनी पड़ती है और भाई match fixing में पकड़े जाने से ज़्यादा डर अगर उनको किसी चीज से लगता है तो वो है English बोलने से तो मैदान में चूतियो वाला डांस करवालो वो हजारो बार कर लेंगे पर English कताई ना बोल पाएंगे भाई